नमस्कार, मैं एकता गुप्ता और आप देख रहे हैं हंगामा टाइम्स न्यूज। आइए रुक करते हैं उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों की ओर और ताजा खबरों के लिए अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हंगामा टाइम्स तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
यूपी इलेक्शन को लेकर समाजवादी पार्टी की प्रत्याशी स्वाति मिश्रा, जो अभिषेक मिश्रा की धर्मपत्नी है, जनसंपर्क कर रही हैं और इस समय सेक्टर के मारुतिपुरम में पहुँची, जहाँ पर क्षेत्र की जनता है और जिनसे मुलाकात करने आई उनसे हम बात करेंगे। सर, क्या कहना चाहेंगे, किस तरह से सपोर्ट करेंगे, प्रमुखता किस तरह की समस्याएँ सेक्टर के में है?
देखिए, जैसा कि हम सब जानते हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी का एक छल, कपट और झूठ की राजनीति है, उसको जनता अच्छी प्रकार से इस बार जान चुकी है। जनता इस बार विकास के नाम पे वोट करेगी, जाति धर्म के बंटवारे के नाम पे वोट नहीं करेगी। पाँच साल सरकार में जनता ने अपने आप को पूरी तरीके से ठगा महसूस किया है। विकास के नाम पर जो कार्य अखिलेश यादव जी के सरकार में शुरू हुए थे, उसका फीता काटने का काम सिर्फ इन्होंने किया है। शुरुआत फीता हम पहले काट चुके थे। लखनऊ को शानदार मेट्रो दी, लोकबंधु अस्पताल बनाया, लखनऊ में स्टेडियम बनाया। आज उसी स्टेडियम की बदौलत यह है कि लखनऊ की आईपीएल में टीम भी है, जिससे कि लखनऊ का नाम पूरे विश्व में हुआ है। जनता समझ चुकी है, एक गलती हो चुकी है, पाँच साल भुगत चुकी है। इस बार जनता का पूरा मन है कि विकास के नाम पे वोट करेंगे और किसी छल और बहकावे में नहीं आएँगे।
सर, क्या लगता है पूर्व में क्या विकास कार्य नहीं हो पाए? पाँच साल विधायक विधायिका रही, मंत्री भी रही, क्या किसी तरह के विकास कार्य नहीं हो पाए जो आपके क्षेत्र से जुड़ा हुआ रहा?
बिल्कुल, यहाँ पर तो हम लोग ये कहते हैं कि यहाँ पर सड़कों में गड्ढे नहीं है, गड्ढों में सड़कें हैं। यहाँ पर विकास के नाम पे आप मुझे एक कार्य बता दीजिए कि विकास के नाम पर क्या हुआ है। विकास के नाम पर सिर्फ और सिर्फ छल, बहकावा और कुछ भी नहीं हुआ है। आप कोई भी कार्य उठा के देख लीजिए, कोई एक कार्य आप मुझे गिना दीजिए कि जो आपको लगता हो कि इस सरकार में हुआ हो। हाँ, इस सरकार में वही कार्य हुआ है जो पिछली सरकार के में शुरू हो चुके थे और उसके बाद उसका फीता कट चुका था। इस सरकार ने सिर्फ अपना नाम लेने के लिए दोबारा उसका फीता काटा है और कोई काम नहीं हुआ है।
सर, किस तरह से समर्थन दे रहे हैं?
किस दे रहे हैं? डोर टू डोर कन्वेंसिंग कर रहे हैं हम लोग।
और जो अपने भाई बंधु जितने सब सिख समाज के हैं, व्यापारी वर्ग है, हर तरह से इनके साथ जहाँ तक हो पा रहा है लगे हैं।
क्या लगता है सीट निकाल लेंगे आप लोग?
शर्तियाँ निकालेंगे, शर्तियाँ निकालेंगे। इस सरकार ने, बीजेपी ने हमारे व्यापारियों को एकदम नकारा है। हमारा रियल एस्टेट का है, चाहे वो सुनार हों, चाहे वो कपड़े वाले हों, किसी भी व्यापार को आप उठा के देखने की किसी भी व्यापार में हम लोग प्लस टू माइनस हुए हैं, किसी में ग्रोथ नहीं हुई, हर जगह अपन बैक बैकफुट पे आए हैं। बस यही हमारी एक हर बंदे से यही कहना है, तेईस तारीख को खुद निकलें, अपने व्यापारी भाई सब निकले, अपने कर्मचारियों को निकालें और तेईस तारीख को जाके साइकिल को बटन दबा के भैया को विजय बनाएं।
तो ये थे हमारे साथ क्षेत्रीय लोग जिन्होंने साफ तौर पर बताया कि जो जो व्यापारी की बड़ी समस्या रही उसको लेकर वो जनता के बीच गए, जनता के बीच गए, लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी सरकार में व्यापारी वर्ग काफ़ी परेशान रहा। सेक्टर के में लोग यहाँ पर मौजूद हैं जिनसे हम बात करेंगे कि युवा हैं, बताइए क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने केवल पाँच साल में नफरत की राजनीति की है। हिंदू मुस्लिम के नाम पे हम लोगों को बांटा है। जो भाईचारे का माहौल एक समय रहा करता था, आज वो नहीं है। एक दूसरे के मल में, मन में जहर घोलने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है। और हम इसी जो युवा है आज समझ रहा है, भारतीय जनता पार्टी की छल कपट की राजनीति से वाकिफ हो चुका है। अब इसको परिवर्तन चाहिए।
अच्छा, आखिर क्या अलग लगा समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी में जो चुनने की बात की जाए?
समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी एक हाईली एजुकेटेड प्रत्याशी हैं और हमारे सरोजिनी नगर विधानसभा को ऐसे प्रत्याशी की जरूरत है। आपने देखा होगा कि सड़कों खराब देख लिया होंगे आप, आप आ रहे होंगे, गड्ढे आपने देखे ही होंगे। पाँच साल में एक सड़क नहीं बनी है। जो माननीय विधायिका थी उनके घर के सामने की सड़क के अलावा एक ईंटे का काम नहीं हुआ यहाँ पर।
सर ये बताइए, अभी अभी हाल ही में बरसात हुआ था, जलभराव की बड़ी समस्या आशियाना क्षेत्र में, क्या बीजेपी सरकार ने इसके लिए कोई बड़ा कदम उठाया?
कोई भी एक सिंगल कार्य नहीं हुआ। अब जैसे अभिषेक मिश्रा जी, जो आपने पिछली जब लास्ट टाइम ये विधायक बने थे, आपको याद होगा जो पुरनिया वाला ओवरब्रिज था वो अभिषेक मिश्रा जी द्वारा ही बनवाया गया था और रिकॉर्ड टाइम में उस वो ओवरब्रिज पूरा हुआ था। एक आईआईएम का प्रोफेसर, एक इतना इंटेलेक्चुअल आदमी जो बेसिक सारी चीज़ें समझता है, तो रिक्वेस्ट पूरी पब्लिक से यही रही।
नहीं सर, मैं, मेरा सवाल ये है कि जल भराव की आशियाना क्षेत्र में बड़ी समस्या है, क्या लगता है समाजवादी पार्टी की सरकार आएगी तो ये ये जो बड़ी समस्या लंबे समय से चली आ रही, क्या हो पाएगी?
मैंने आपसे बोला, जब वो पिछली दफ़ा विधायक थे तो सबसे पहले उन्होंने वो चीज़ करी थी। जब वो यहाँ से विधायक चुने जाएंगे तो ये समस्या का भी निजात सबसे पहले इस क्षेत्र की जनता को अभिषेक मिश्रा जी द्वारा ही दिलवाया जाएगा।
तो ये थे क्षेत्रीय लोग, साफ तौर पर सेक्टर के के लोग थे। मारुतिपुरम में जनसंपर्क के दौरान स्वाति मिश्रा आई हुई थी, जिनसे जहां पर लोगों से हमने बात की कि आशियाना क्षेत्र में हाल ही में हुए भारी बरसात के कारण जलभराव की बड़ी समस्या थी, जिसमें क्षेत्रीय विधायक का घर भी डूब गया था। अब देखने की बात है कि यूपी इलेक्शन में समाजवादी पार्टी की सरकार बनने के बाद क्या जलभराव की बड़ी समस्या आशियाना क्षेत्र से खत्म हो पाएगी। सहयोगी भरत के साथ मैं विक्रम।